Justice for Sushant Singh Rajput. So guys, आज मैं बात करूंगा बॉलीवुड के चिंपैंजी के बारे में, जिसकी शक्ल तो लग रही है बिल्कुल चूहे जैसी, लेकिन बातें करता है ये शेरों वाली। इसका नाम है कमल रशीद खान। इसने सुशांत सिंह राजपूत की इतनी इंसल्ट करी है जब वो इस दुनिया में थे, शायद मेरे ख्याल से आज तक किसी ने सुशांत सिंह राजपूत की इतनी बेइज्जती नहीं करी होगी जितनी इस बंदे ने करी है। ये बंदा बोल रहा है कि सुशांत सिंह राजपूत ने केदारनाथ मूवी इसलिए करी थी ताकि वो सारा अली खान को किस कर सके, क्योंकि उस मूवी में एक किसिंग सीन था। इसने इतनी गंदी बात बोली है। एक ये बोल रहा है कि सुशांत सिंह राजपूत को एक्टिंग नहीं आती थी बिल्कुल भी, वो कभी ऐसे मुंह बनाते थे, कभी ऐसे मुंह बनाते थे। तुम खुद देख लेना, अभी दिखाऊंगा तुम्हें, सारे प्रूफ दिखाऊंगा आज की इस वीडियो में। इसने ये बात तक बोल डाली कि सुशांत सिंह राजपूत तो मूवीज के लिए बिल्कुल बने ही नहीं है, उन्हें सिर्फ टीवी सीरियल्स में ही काम करना चाहिए। तो इसने सुशांत सिंह राजपूत को इतना एक्सपोज करा है, आज हम सब मिलके इसको एक्सपोज करेंगे अच्छे से। अब तुम्हें मैं दिखाता हूँ ये क्या क्या बोल रहा था सुशांत सिंह राजपूत के लिए, इसकी बैंड बजाऊंगा आज अच्छे से।
सुशांत सिंह ने बहुत ही बुरी एक्टिंग की है। उन्होंने पूरी फिल्म में पता नहीं कैसे कैसा मुंह बनाया है। शायद डायरेक्टर ने उनको कहा था कि आप जितना उल्टा सुल्टा मुंह बनाएंगे उतनी बढ़िया आपकी एक्टिंग मानी जाएगी।
अबे साले चिंपैंजी, अगर सुशांत सिंह राजपूत टेढ़े मुंह बनाएगा ना तो भी तेरे मुंह से उसका मुंह बहुत अच्छा लगेगा।
जब आप सुशांत को मिलते हो तो वो ये बताना बिल्कुल नहीं भूलता कि वो आदित्य चोपड़ा की स्क्रिप्ट कैसे उनके मुंह पर मारकर चले गए थे, वो भट्ट साहब के ऑफिस में कैसे स्क्रिप्ट फेंक कर चले गए थे, क्योंकि उनको स्क्रिप्ट की बहुत नॉलेज है। और मेरे भाई, अगर आपको स्क्रिप्ट की रियली नॉलेज है तो फिर ब्योमकेश और राब्ता जैसी वाहियात फिल्में आप नहीं करते थे। तो मेरे दोस्त, आपको स्क्रिप्ट का बिल्कुल अता पता नहीं है।
अबे चूतिए, तू बोल रहा है उसे स्क्रिप्ट की नॉलेज नहीं है। अगर साले उसे स्क्रिप्ट की नॉलेज नहीं होती ना तो एम एस धोनी जैसी मूवी, केदारनाथ जैसी मूवी और सबसे बड़ी बात छिछोरे जैसी मूवी नहीं करता वो, अगर उसे स्क्रिप्ट की नॉलेज नहीं होती। आगे सुनो क्या बोल रहा है ये।
सुशांत सिंह क्या कर रहा था, क्यों कर रहा था, ये तो उसको खुद भी पता नहीं होगा, क्योंकि उसको यही पता नहीं था शायद कि ये फिल्म क्या बन रही है और वो क्या रोल कर रहा है। बट हाँ, ये उसको पता था क्योंकि एक टीवी आर्टिस्ट है वो, कि भाई सीआईडी ऐसे बनता है और सीआईडी में दया वगैरह इस तरह से एक्टिंग करते हैं, तो मुझे भी ऐसे ही एक्टिंग करनी है। और सुशांत सिंह का मेरे ख्याल में ऑलमोस्ट पैकअप कर दिया है। अब बड़ा ही मुश्किल होगा उस लड़के के लिए कमबैक करना।
अब तुम खुद सोच लो कि बॉलीवुड इंडस्ट्री में ऐसे ऐसे चिंपैंजी थे जो सुशांत सिंह राजपूत की इतनी इंसल्ट करते थे। अब एक बात बताओ यार, इस इंसान को गाली देने का मन नहीं करेगा तो और क्या करेगा। खैर गाली मैं दे नहीं सकता क्योंकि कुछ बड़े लोग भी मेरी वीडियोस देखने लग गए अब। तो एक काम करता हूँ, इसका टट्टी डांस दिखाता हूँ मैं, क्योंकि इसके खुद के बस की कुछ है नहीं, तो इसका टट्टी डांस देख लो इतने तुम, फिर आगे वीडियो में बात करते हैं हम।
वाह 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 वाह, सारा अली खान इस फिल्म में हिंदू है, यानी जो रियल में मुस्लिम है उसको फिल्म में हिंदू बनाया गया है। फिर गलत कास्टिंग। अब सुशांत और सारा जबरदस्त किस्म से किस कर रहे हैं। शायद सुशांत ने ये फिल्म की भी इसीलिए होगी।
अब तुम खुद सोचो ये कितनी घटिया घटिया टाइप की बातें बोलने लग रहा है। सारा अली खान रियल में मुस्लिम है, फिल्म में हिंदू है, इसलिए सुशांत सिंह राजपूत ने किस करने के लिए मूवी करी होगी।
एक्टिंग सुशांत को आती नहीं है।
हाँ, सुशांत को तो एक्टिंग आती नहीं है। एम एस धोनी और छिछोरे जैसी मूवी में तो तूने किया था ना काम, सुशांत को तो एक्टिंग आती नहीं, क्योंकि ये भाई साहब बोल रहे हैं क्योंकि KRK चिंपैंजी।
ख्याल में एकता कपूर पे बहुत बड़ा फाइन होना चाहिए जिन्होंने उनको एक्टर बनाया।
वाह बहनचोद वाह, एकता कपूर पे फाइन होना चाहिए जिन्होंने सुशांत सिंह राजपूत को एक्टर बनाया है। अब उसकी मेहनत ने बनाया था उस एक्टर, उसकी मेहनत ने।
से प्रोड्यूसर्स के ऊपर भी फाइन होना चाहिए जो उनको आठ करोड़ रुपए देते हैं। जब आप एक आठ लाख के एक्टर को आठ करोड़ दोगे तो जाहिर सी बात है उस बेचारे को कैसे पता लगेगा कि उसको क्या आता है या क्या नहीं आता। वो तो अपने आप को शाहरुख खान से कम बिल्कुल नहीं समझेगा। सुशांत सिंह ने यहां बहुत ही खराब एक्टिंग की है। पूरी फिल्म में उनके चेहरे पे कहीं भी एक्सप्रेशन का नामो निशान नहीं है। उनको सिर्फ यह पता है कि मुंह को कैसे बनाना है, मतलब वो मुंह बनाने से उनको फुर्सत ही नहीं मिलती।
अब चूतिया, अगर तू उसे अस्सी करोड़ देगा ना एक मूवी है तो वो भी कम है। कमियां कोई भी निकाल सकते हैं, मेरी भी कमी निकल सकती है एक सेकंड में कि मयंक ने ये बोल दिया, मयंक ने वो बोल दिया, तो यार कमियां कोई भी निकाल सकता है, लेकिन ये इंसान इतनी घटिया घटिया टाइप की कमियां निकालने लग रहा है। मुंह ऐसे बनाते हैं, एक्टिंग नहीं आती, मतलब अब तुम खुद देखो यार आगे मैं बोलना नहीं चाहता भैंस की आंख, आज की वीडियो में मैं, मैं बोल नहीं पाऊंगा। इसकी हरकतें देखो, इसने क्या क्या बोल रखा है सुशांत के लिए।
पहले ही उस बेचारे की पर्सनैलिटी हीरो से मीलों दूर है।
चल झूठा।
अब ये चिंपैंजी छिछोरे मूवी का रिव्यू देने लग रहा है। ये बोल रहा है कि अगर आप छिछोरे मूवी के एक्टर्स की पांच मिनट तक कंटिन्यू शक्ल देख लोगे तो आप पागल हो जाओगे। देखो ये बोल क्या रहा है। अब
एक्टर ऐसे हैं कि इनमें से किसी की भी पांच मिनट कंटिन्यू शक्ल अगर देख ले तो आदमी ऐसे ही पागल हो जाए। और जो इनको बूढ़े का गेटअप दिया गया है उसमें तो बिल्कुल देख नहीं सकते। सुशांत सिंह का आपको पता ही है कि वो कितनी लाजवाब एक्टिंग करते हैं। एक मिनट में पंद्रह दफा मुंह बनाते हैं।
पता नहीं किसने बता दिया इस लड़के को कि यही एक्टिंग है। अब तिवारी साहब ने सुशांत को नरेशन दिया। सुशांत को तो वैसे ही मतलब इतना पता है फिल्मों के बारे में कि भाई मतलब बात ही मत पूछो। और ऊपर से तिवारी साहब ने सुशांत को यह कह दिया कि भाई आप फिल्म में बूढ़े बने हो और बूढ़े बन के जब आप एक्टिंग कर रहे हो तो सोचो आप किस लेवल की एक्टिंग करोगे भाई। मतलब अगले पांच साल हर साल नेशनल अवार्ड आपको इसी एक्टिंग के लिए मिलता रहेगा। बस।
सच बता रहा हूं, मेरे को इस टाइम इस चूतिया पे इतना ज्यादा गुस्सा आ रहा है, जो ये इंसल्ट करने लग रहा है ना, तुम्हें भी आ रहा होगा गुस्सा कसम से, जो इस टाइम मेरी वीडियोस देख रहे हैं। मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूं आज के comment सेक्शन में जी भर के गालियां देना इस इंसान को, जी भर के गालियां। मैं चाहता हूं पर्सनली जितनी गालियां दे, देश को ना आज के comment सेक्शन में प्लीज दे देना यार। ऐसे ऐसे ट्वीट करे ना सुशांत सिंह राजपूत के लिए, ऐसे ऐसे ट्वीट आपको डिस्प्ले पे शो शो हो रहे होंगे, आप वीडियो पॉज करके उन्हें रीड कर सकते हो, लेकिन मैं अपने मुंह से नहीं बोल सकता। तो अब तुम खुद बता दो कि यार ऐसे इंसान के साथ क्या करना चाहिए। ये खुद चाह रहा है कि पब्लिक मेरे को एक्सपोज करे, खुद चाह रहा है ये। इसने ऐसी ऐसी बातें बोल डाली कि मुंह बनाना नहीं आता, किस करने के लिए मूवी करी है, बूढ़े के रोल में अच्छे नहीं जच रहे। अब खुद सोचो यार कितना घटिया टाइप का इंसान है। और यही नहीं, ऐसे कुछ और भी है बॉलीवुड इंडस्ट्री में बहुत हैं जो सुशांत सिंह राजपूत जैसा एक्टर को दबाने की कोशिश करते हैं। तो अब इस वीडियो की एंडिंग मैं यहीं पे करता हूं। रिक्वेस्ट है इसे इतना शेयर कर देना कि इस चूतिए तक पहुंच जाए। और आज के comment सेक्शन में जितनी गालियां दे सको दो भाई, प्लीज। आज गाली देखनी है मेरे को तुम्हारी कि तुम कैसी गाली दे सकते हो इस बंदे को। सो गाइस, अब मैं मिलता हूं आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। अगर मेरे पास कोई भी लेटेस्ट अपडेट आती है तो मैं आपके साथ जरूर शेयर करूंगा। और हाँ, अगर कोई मुझसे इंस्टाग्राम पे बात करना चाहता है तो मेरी आईडी डिस्प्ले पे शो हो रही होगी, तो जाओ जाके इंस्टाग्राम पे फॉलो कर दो, वहां मैं आप लोगों से बात करूंगा। और हाँ, अगर कोई मेरा चैनल सब्सक्राइब करना चाहता है तो ये लाल कलर का बटन दबा के चैनल सब्सक्राइब कर सकता है और ये बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना। इससे क्या होगा, जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करूंगा उसकी नोटिफिकेशन आपके पास आ जाएगी। So bye guys, love you all, take care, justice for Sushant Singh Rajput.